पूरे उपन्यास में एक अनाम माता पिता अपने बच्चे को प्रोटेक्टोरेट के इतिहास और बलिदान दिवस के बारे में बताते हैं। माता पिता ने वर्षों पहले बलि के कारण एक बच्चे को खो दिया था और वे कहते हैं कि एक दुष्ट चुड़ैल हर साल एक शिशु की मांग करती है। बहुत समय पहले चुड़ैल ने ड्रैगन को ज्वालामुखी विस्फोट करने के लिए मजबूर किया था और एक जादूगर को मार डाला था। उसने जंगल और दलदल में जहर भर दिया, जो कभी जीवनदायी था। माता पिता के अनुसार चुड़ैल का सामना करना व्यर्थ है। उपन्यास के वर्तमान में युवा अंटाइन अपने पहले बलिदान दिवस में भाग ले रहा है। यह भयावह है। मां अपने बच्चे को सौंपने से इनकार कर देती है और अंटाइन के अंकल गेरलैंड यह सुनिश्चित करने के लिए जंगल में भी नहीं रहते हैं कि चुड़ैल को बच्चा मिल जाए। ऐसा इसलिए है क्योंकि जहां तक गेरलैंड का सवाल है, कोई चुड़ैल नहीं है। चुड़ैल जनसंख्या को नियंत्रण में रखने की एक सुविधाजनक कथा है, लेकिन गेरलैंड को पता नहीं है जान नाम की एक दयालु चुड़ैल पिछले 500 वर्षों से परित्यक्त शिशुओं को बचा रही है। वह यह नहीं पूछती कि उनकी माओं ने उन्हें क्यों छोड़ दिया, लेकिन उसे लगता है कि उन्हें बचाना उसकी जिम्मेदारी है। जैन उन्हें तारों की रोशनी में खाना खिलाने के बाद मुक्त शहरों में ले जाती है। यही वजह है कि उन्हें स्टार चिल्ड्रेन कहा जाता है। इस वर्ष जैन को अर्धचंद्राकार जन्म चिन्ह वाला एक बच्चा मिला। वह अपना समय बच्चे के साथ यात्रा करने में बिताती है और दस दिनों के बाद गलती से बच्चे को चांदनी खिला देती है। जान को पता है कि इसका मतलब है कि वह बच्चे को किसी और के पास नहीं छोड़ सकती है, इसलिए उसने उसका नाम Luna रखा और उसे अपने पास रखने का फैसला किया। इससे घर पर दलदली मॉन्स्टर ग्लर्क प्रभावित नहीं है, जबकि ड्रैगनलिंग फिरियन खुश है। फिरियन एक कबूतर के साइज का है, लेकिन उसका मानना है कि वह एक साधारण ड्रैगन है और दिग्गजों की भूमि में रहता है। Luna के बड़े होने पर ग्लर्क और जैन करीब से देखते हैं, क्योंकि वे जानते हैं कि उसका जादू किसी वक्त पर फूटने वाला है। वे जानते हैं कि कुछ ऐसा है जिसे उन्हें याद रखना चाहिए और वह खतरनाक दुख है, लेकिन वे नहीं जानते कि क्यों। जब Luna पांच साल की हो गई तो उसका जादू फूट पड़ा। Luna को पता नहीं है कि वह क्या कर रही है और जैन उसे नहीं सिखा सकता। जैन भी कमजोर और कमजोर होता जाता है। अंत में जैन Luna को एक कोकून में रखती है और अपने गुरु जोसीमोस की यादों से दोबारा जुड़ने के लिए पुराने महल में लौट आती है। नौ दिनों के अध्ययन के बाद वह Luna के जादू को अपने मस्तिष्क में एक छोटे से कण में समाहित करने के लिए एक मंत्र लेकर आती है, जिससे वह जादू की एक आज्ञाकारी छात्रा बन जाती है।
यह तब खुलेगा जब Luna तेरह साल की हो जाएगी, उस समय जान की मृत्यु हो जाएगी। जब Luna जागती है तो उसे अलग महसूस होता है। जब भी वह जादू से जुड़ी कोई चीज देखती या सुनती है तो वह अचेत हो जाती है, जिससे जान परेशान हो जाता है। हालांकि जान खुद से कहती है कि Luna ठीक हो जाएगी और भविष्य में क्या हो सकता है इसके बारे में सोचना बहुत दुखद और खतरनाक है। इस बीच प्रोटेक्टोरेट में अंटाइन पागल महिला के बच्चे को ले जाते हुए देखकर भयभीत रहता है। वह सिस्टर्स ऑफ द स्टार की प्रमुख सिस्टर इग्नेसिया से मिलने जाता है। वह उसे उस पागल औरत से मिलने की अनुमति देती है जिसकी कोठरी कागज के पक्षियों और नक्शों से भरी हुई है, जिन पर लिखा है, वह यहां है। अंटैन भयभीत है और पागल महिला के पक्षी उस पर हमला करते हैं। उसका चेहरा बुरी तरह जख्मी हो गया और उसने काउंसिल ऑफ एल्डर्स से इस्तीफा दे दिया। हालांकि अंटाइन को कारपेंटर का अपना काम बहुत पसंद है, लेकिन ऐसा लगता है जैसे उसने कुछ महत्वपूर्ण चीज खो दी है। उसकी प्रतिष्ठा बढ़ती है, लेकिन वह लगातार टॉवर के पास से गुजरता है और उस पागल महिला के बारे में सोचता है। एक दिन वह सिस्टर इग्नेशिया से बात करता है। वह सोचता है कि जब तक सिस्टर इग्नेशिया उससे एथाइन, एक पूर्व सिस्टर को टॉवर से बाहर निकलने में मदद करने के लिए नहीं कहती, तब तक वह अजीब तरह से संतुष्ट दिखती है। उसने परंपरा को तोड़ दिया और सिस्टरहुड छोड़ने का फैसला किया। एथाइन एकमात्र व्यक्ति है जो बिना किसी हिचकिचाहट के अंटान के चेहरे को देखती है और अंटान आशावान महसूस करता है। इस बीच पागल महिला को अपना नाम याद नहीं आ रहा है और उसे वह याद रखने का कोई मतलब भी नहीं दिखता। वह जानती है कि वह पागल है, लेकिन यह भी कि उसके पागलपन ने उसे जादू की खोज करने की अनुमति दी है। एंटेन को चोट पहुंचाना उसे बहुत बुरा लगता है, लेकिन वह उस पर करीब से नजर रखती है। अपने जादू के कारण पागल औरत अब जानती है कि चुड़ैल कहाँ रहती है। वह जंगल की ओर जाने वाले नक्शे बनाती है और एक दिन अंटाइन एक को पकड़ लेता है। जैसे जैसे Luna बड़ी होती है, उसे सिरदर्द और चक्कर आने का अनुभव होता है। Xan प्रतिवर्ष दो बार फ्री सिटीज का दौरा करती है, लेकिन वह प्रतिवर्ष केवल एक बार Luna को ले जाती है, जिससे Luna परेशान हो जाती है। Luna को यह एहसास होने लगा कि फायरियन कभी बूढ़ा नहीं होता। एक सुबह जब Luna फायरियन के बारे में सोच रही थी, उसे काले बालों वाली एक महिला की याद आ गई। फायरियन उसे बुलाता है और वह रोते हुए उसके पास आती है। वह झूठ बोलती है कि वह सिर्फ यह सोच रही है कि वह अपने परिवार से कितना प्यार करती है। इस बीच जैसे ही Xan एक और परित्यक्त बच्चे को बचाती है, अंटाइन उसके रास्ते में कदम रखता है। अंटाइन ने अब एथाइन से शादी कर ली है और अब आशा से भर गया है, इसलिए उसे संदेह है कि वह चुड़ैल के साथ तर्क कर सकता है।
उस वर्ष बाद में Xan Luna को मुक्त शहरों में ले जाती है। Xan का स्वास्थ्य स्पष्ट रूप से बिगड़ रहा है, लेकिन वह ज़ोर देकर कहती है कि ऐसा नहीं है। यात्रा पर Luna स्टार चिल्ड्रन के साथ बैठती है और उन्हें काले बालों वाली एक महिला की यादों के बारे में बताती है। Xan इस बात पर ज़ोर देती है कि वे सच नहीं हैं, लेकिन न तो Xan और न ही Luna सच्चाई के बारे में बात करेंगे। Luna ने एक ऐसी लड़की के बारे में कहानियाँ सुनाने का प्रयोग शुरू किया जो चीजों को याद नहीं रख सकती और एक दादी जो झूठ बोलती है। एक रात वह और फिरियन सो गए। जब Luna फिरियन के थूथन से अपनी थाई पर जलन के साथ उठती है तो वह उसे बाहर निकलने के लिए कहती है। फिरियन खुद को एक अजीब जगह पर पाता है और यद्यपि वह खुद से कहता है कि उसके पैर हमेशा डगमगाते हैं और उसके पंख हमेशा पेड़ों से पत्ते उड़ाते हैं, वह जानता है कि यह अजीब है। उसे छोटे जूतों की एक जोड़ी मिलती है और फिर गुर्राने की आवाज सुनाई देती है। उसे याद है कि Xan ने उससे कहा था कि अगर उसे मदद की जरूरत हो तो उसे बुला ले। Xan को बुलाने से कोई मदद नहीं मिलती, इसलिए वह Luna को बुलाता है। फायरियन खुद को Luna के बिस्तर पर वापस पाता है। सुबह में Luna को रहस्यमय जूतों की एक जोड़ी मिलती है। वे उसके सिर को चोट पहुंचाते हैं, इसलिए वह उन्हें अपनी सूंड में फेंक देती है और ग्लर्क से उनके बारे में पूछने का फैसला करती है। जब तक वह बाहर निकलती है, वह जूतों के बारे में भूल जाती है। Luna सैन को एक नोट छोड़ती है और चित्र बनाने के लिए पहाड़ी पर जाती है। एक कौवा उसका पीछा करता है और Luna को याद आता है कि उसने कल कौवा बनाया था। फिरियन चुपचाप सो जाता है, जबकि Luna ट्रांस में चली जाती है और चित्र बनाती है। वह दोपहर के बाद उठती है और घर वापस भागती है, ऐसा महसूस करती है जैसे सब कुछ अजीब है। Xan अभी भी बिस्तर पर है। Luna को पता चलता है कि उसने प्रोटेक्टोरेट तक पहुँचने का एक विस्तृत नक्शा बनाया है। उसी समय अंटाइन परिषद को उसे बोलने देने के लिए कहता है। वह जोर देकर कहता है कि चूँकि इथाइन गर्भवती है और अगले बच्चे की बलि दी जाएगी, इसलिए वह जंगल में जाएगा और चुड़ैल को मार डालेगा। Luna तेज सिरदर्द के साथ उठती है और एक बड़े पत्थर के पास जाती है। यह उसे एक कार्यशाला में ले जाता है जहाँ कागज उसके चारों ओर घूमता रहता है। वह जादू शब्द पढ़ने में सक्षम है और कागजात उसे बताते हैं कि कैसे 500 साल पहले जादूगरों ने एक बच्चे को मंत्रमुग्ध कर दिया था। उस बच्चे और जोसिमोस ने सौरो ईटर नामक किसी व्यक्ति से लड़ने की कोशिश की, लेकिन जोसिमोस की मृत्यु हो गई।
कागजात Luna को बताते हैं कि जिस बच्चे की बात की जा रही है, वह जान थी। प्रोटेक्टोरेट में सिस्टर इग्नेशिया ने गेरलैंड को आश्वासन दिया कि वह खुद आंटाइन को मारने के लिए जंगल में जाएगी। चुड़ैल को आंटाइन को मारना होगा। जान Luna को सब कुछ समझाना चाहती है, लेकिन वह जानती है कि वह ऐसा नहीं कर सकती। यह जानते हुए कि एक परित्यक्त बच्चा उसका इंतजार कर रहा है, जान Luna को एक नोट छोड़ती है और प्रोटेक्टोरेट के लिए उड़ान भरने के लिए खुद को स्वॉलो में बदल लेती है। Luna को नोट बाद में मिलता है और वह इसे फाड़ने और कौवे के साथ जंगल में जाने से पहले इसे पढ़ना समाप्त नहीं करती है। हालाँकि नोट से कागज का एक टुकड़ा उसकी जेब में रेंग जाता है। पागल महिला अंटैन को जंगल में कदम रखते हुए देखती है और सोचती है कि अंटैन के लिए अकेले जाना बहुत खतरनाक है। चुड़ैल टॉवर में रहती है और उसका पीछा करेगी। वह अपनी खिड़की की सलाखों को कागज में बदल देती है और उसके कागज के पक्षी उसे जंगल में ले जाते हैं। बाद में उस सुबह सिस्टर इग्नासिया ने गेरलैंड को आश्वासन दिया कि वह अंटाइन से निपट लेगी। दलदल में ग्लर्क और फिरियन को खाली घर और जान का नोट मिलता है। इसकी मरम्मत Luna के जादू से की गई है और इसमें जादू शब्द गायब है। ग्लर्क ने फैसला किया कि अब फिरियन के बड़े होने का समय है, इसलिए वे दोनों जान और Luna की मदद करने के लिए निकल पड़े। उन्हें महसूस होता है कि ज्वालामुखी अशुभ रूप से गड़गड़ा रहा है, जैसे कि यह फिर से फूटने वाला है। पागल महिला के पक्षियों ने उसे दलदल में छोड़ दिया, जहाँ उसे पता चला कि उसके बच्चे का नाम Luna है। वह जानवरों की देखभाल करने लगती है। जो जूते उसे मिलते हैं, उन्हें पहनती है। Luna भयभीत हो जाती है, खासकर जब कागजी पक्षियों का झुंड उसके चारों ओर आ जाता है। हालाँकि वह निर्णय लेती है कि वे ठीक हैं जब वे उसे सिस्टर इग्नासिया से बचाते हैं, जो उसके जूते को खोजने की कोशिश कर रही है। सिस्टर इग्नासिया उन्हें पागल औरत से लाने जाती है और प्रोटेक्टोरेट में चुड़ैल के बारे में सभी कहानियाँ शुरू करने के लिए खुद को बधाई देती है। उसी समय अंटैन भयभीत होकर एक चिड़िया, जो वास्तव में जान है, पर एक पत्थर फेंकता है और उसका पंख तोड़ देता है। वह जान को अपने साथ रखता है। फिरियन चिंताजनक दर से बढ़ने लगता है। प्रोटेक्टोरेट में वापस इथाइन को पता चलता है कि सिस्टर इग्नेसिया चली गई है और विद्रोह की योजना बनाना शुरू कर देती है। यह जानते हुए कि सिस्टर इग्नेसिया वह चुड़ैल है जो दुख पैदा करती है, वह सहानुभूतिहीन बहनों को बंद कर देती है। जिन माताओं ने अपने बच्चों को बेवजह खो दिया है, उन्हें अपने बच्चों के बड़े होने के सपने आने लगते हैं और वे पहली बार आशावान महसूस करती हैं। Luna को अचानक एक बच्चा होने की याद आती है।
उसने Xan को एक चिल्लाता हुआ ग्लास बनाते हुए देखा और वह अचेतन अवस्था में चली गई। Luna सहज रूप से एक चिल्लाने वाला उपकरण बनाती है और उससे अपना Xan दिखाने के लिए कहती है। इसमें उसे एक चिड़िया दिखाई गई है। Xan खुद को समझाने की कोशिश करती है कि Luna घर पर सुरक्षित है, क्योंकि अंटाइन बलिदान दिवस के बारे में बात करना शुरू कर देता है और Xan को बताता है कि वह चुड़ैल को मारने जा रहा है। Xan यह जानकर भयभीत हो जाती है कि उसने जिन बच्चों को बचाया था, वे बलिदान थे। अंटाइन ने किसी को पहाड़ी पर आते हुए सुना। पहाड़ी की चोटी पर Luna, पागल औरत, Xan और अंटैन सभी कागज के पक्षियों के साथ एकत्रित होते हैं। Luna उस पागल महिला को अपनी मां के रूप में पहचानती है और Xan को उसके मानव रूप में लौटाती है और अंटाइन को पता चलता है कि इनमें से कोई भी महिला वह चुड़ैल नहीं है जिसे वह मारना चाहता है। Xan परित्यक्त शिशुओं को लेने के लिए माफी मांगती है। जैसे ही तीन महिलाएं खड़ी होती हैं, सिस्टर इग्नेशिया the sorrow eater प्रकट होती है। अंटन भ्रमित है, लेकिन पागल महिला बताती है कि सिस्टर इग्नेशिया डायन है और Luna को बताती है कि उसका एक हिस्सा अभी भी इंसान है। Luna ने सिस्टर इग्नेशिया के दिल में झांक कर देखा, जो एक मोती से घिरा हुआ है, और देखती है कि यह दुख से भरा है। फिरियन को अब पता चला कि सिस्टर इग्नेसिया उसकी मां की मौत के लिए जिम्मेदार है, इसलिए वह उसे जान से मारने की धमकी देता है। Xan और ग्लर्क उससे बात करते हैं और फिर जैसे ही ज्वालामुखी गड़गड़ाता है, फिरियन कहता है कि विस्फोट से सभी को बचाने के लिए उन्हें प्रोटेक्टोरेट में जाने की जरूरत है। प्रोटेक्टोरेट में Luna Xan और पागल औरत से हाथ मिलाती है और Xan सभी के चारों ओर सुरक्षात्मक बुलबुले बनाकर उसे प्रशिक्षित करता है। इसके बाद प्रोटेक्टोरेट में हर कोई आशावान बना हुआ है। उन्होंने बड़ों को जेल में डाल दिया और Luna ने स्टार बच्चों को उनके माता-पिता के बारे में सच्चाई बताने के लिए फ्री सिटीज की यात्रा शुरू कर दी और यह कि उनके दिलों में हमेशा अधिक प्यार हो सकता है। Luna को पता चलता है कि उसकी मां का नाम समायरा है। Xan और सिस्टर इग्नेसिया का स्वास्थ्य बिगड़ जाता है और जिस दिन पहले स्टार बच्चे प्रोटेक्टोरेट में पहुंचते हैं, Xan खुशी से मर जाता है। ग्लर्क उसे अपने साथ बोग में ले जाता है। माता-पिता बच्चे को समझाते हैं कि दयालु और उदार चुड़ैल ने संरक्षित राज्य का दावा किया है और यही कारण है कि वे समृद्ध और स्वस्थ हैं।